नमस्कार दोस्तो अब की खबर टेलिविजन जगत से शादी के बाद देवुलीना रोमैंटिक अंदाज में दिखी विशाल सींग के साथ लोग बुले ये रिष्टा क्या कहलाता है साथ निभाना साथिया फेम देवुलीना भटाचार जी शादी के 15 दिन बाद ही अपने दोस्त विशाल सींग के साथ एक रोमैंटिक अंदाज में नज़र आई देवुलीना भटाचार जी ने अपने बॉइपरेंट शाहनवास शेक से साथ कुछ दिन पहले ही शादी की है टीवी की गोपी बहु ने शादी के चन्द दिनों बाद विशाल सींग के साथ रोमैंटिक वीडियो शूट करके लोगों को हैरान कर दिया है विशाल सींग और देवुलीना भटाचार जी एक दूसरे को तब से जानते हैं जब सेवे शो साथिया साथ निभाना का हिस्सा थे दोने की वीच तब से अच्छी बॉंडिंग है लेकिन लोग पूछ रहे हैं कि शादी के बाद दूसरे मर्द के साथ इस तरह रोमैंटिक होना आखिर कहां की समझदारी है देवुलीना और विशाल सींग के अफैर के चर्चाएं पहले भी होती रही हैं पर अक्टर्स कुछ ऐसा करेंगी किसी को अंदाजा भी नहीं था वीडियो देखने के बाद नेटिजन्स उनके रिष्टे को सवाल उठा रहे हैं एक यूजर पूछता है ये रिष्टा क्या कहलाता है दूसरा यूजर लिखता है भाई अब तो छोड़ दें उनकी शादी हो गई है दीसरा यूजर लिखता है रील देखकर लगता है आप दोनों में प्यार है और सोचा था कि आप शादी करेंगे लेकिन हमें क्या पता था कि देवोलीना किसी और से शादी कर लेगी चौथा यूजर लिखता है जोड़ी तो ये है देवुलीना ने 37 साल की उमर में शाहनवास से 14 दिसंबर को साथ पेरी लिये थे उन्होंने इंस्टाग्राम पर प्री वेडिंग सेरिमेनी की तस्वीरें और वीजो भी शेर किये थे जो उनकी हल्दी और महंदी सेरिमेनी की थी बीजिया रिपोर्ट्स के अनुसा देवुलीना ने शाहनवास से लगवक करीब 3 साल तक रिलेशन्शिप में रहने के बाद शादी की शाहनवास जिम ट्रेनर के तौर पर काम करते हैं और वह कई सलेप्स को फिट रहने में मदद करते हैं तो इस तरह की और खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए धन्यवाद